नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
unlock 6 में स्कूल, कॉलेज, बस संचालकों को बड़ी उम्मीदें। झारखंड में लॉकडाउन में छूट मिलने के बाद आम जनता काफ़ी राहत महसूस कर रही है। बता दें, cinema hall, shopping mall, park, restaurant, bar आदि खोलने की इजाज़त सरकार ने दी है। हालांकि सरकार ने शैक्षणिक संस्थान, इंटर स्टेट बस परिचालन, मेला, आम श्रद्धालुओं के लिए धार्मिक स्थल, जुलूस पर रोक जारी रखी है। बता दें, 30 जून को जारी निर्देश में कहा गया था कि वर्तमान निर्णय अगले आदेश तक के लिए जारी रहेगा। ऐसे में यह माना जा रहा है कि unlock 5 का यह आदेश अगले एक महीना तक के लिए रह सकता है। बता दें कि विशेषज्ञों ने जुलाई के अंत तक कोरोना की तीसरी लहर का अनुमान लगा रहे हैं। ऐसे में सरकार शिक्षण संस्थान को खोलने का आदेश देकर कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहती। ह्यूमन ट्रैफिकिंग के खिलाफ सरकार सख्त। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren मानव तस्करी के शिकार लोगों को मुक्त कराकर उनके पुनर्वास की दिशा में तत्पर हैं। बता दें, इसी दिशा में मानव तस्करी कर दिल्ली ले जाए गए झारखंड के 26 बालक बालिकाओं को मुक्त कराकर झारखंड लाया जा रहा है। इससे पहले जुलाई में ही 21 बच्चों को मुक्त कराकर उनके परिजनों को सौंपा गया। ये बच्चे बच्चियां झारखंड के साहिबगंज, पश्चिमी सिंहभूम, गुमला, धनबाद, सिमडेगा एवं बोकारो जिले के थे। झारखंड के ज़्यादा आबादी वाली पंचायतों में होगी एक से अधिक बैंकिंग सखी। लोगों की ज़रूरत को देखते हुए ज़्यादा आबादी वाली पंचायत में अब एक से ज़्यादा बैंकिंग सखी को जिम्मेदारी दी जाएगी। बता दें, अभी राज्य भर में 4003 बैंकिंग सखी कार्यरत हैं। अप्रैल में इसके द्वारा करीब 121 करोड़ रुपए का लेन देन हुआ है। कोरोना काल में जब लोग घरों में कैद थे तब उन्होंने ग्राहकों को वित्तीय सेवा उपलब्ध कराई। इसके बेहतर कार्य को देखते हुए अब इसे विस्तार करने पर विचार किया जा रहा है। झारखंड में अनुकंपा पर नौकरी के लिए परीक्षा पास करना अनिवार्य। राज्य सरकार ने सरकारी सेवकों के आश्रितों को अनुकंपा पर नौकरी देने के मामले में तय प्रावधानों में थोड़ा संशोधन किया है। मंत्रिपरिषद की बैठक से इस पर सहमति ली गई है। पत्र में कहा गया है कि अनुकंपा के आधार पर नियुक्ति के लिए आवेदन की शैक्षणिक योग्यता एवं अर्हता नियमावली के प्रावधान के मुताबिक होगी, पर हिंदी टाइपिंग की शर्त शिथिल रहेगी और नियोजन हो जाने के बाद ट्रेनिंग अवधि में टाइपिंग की निर्धारित गति को प्राप्त कर लेना होगा। कोविड अस्पतालों में काम करने वाले मेडिकल छात्रों को नौकरी में प्राथमिकता। कोविड अस्पतालों में इलाज करने वाले मेडिकल व नर्सिंग के छात्रों को राज्य में होने वाले अस्थायी नियुक्ति में प्राथमिकता मिलेगी। इसका लाभ अनुबंध पर काम करने वाले वैसे हेल्थ केयर प्रोफेशनल को मिलेगा जो अनुबंध पर कोविड अस्पतालों में काम करेंगे। इसके लिए उन्हें न्यूनतम 100 दिन कोविड अस्पताल में काम करना जरूरी होगा।
दरअसल राज्य सरकार ने चिकित्सकों की कमी को देखते हुए केंद्र की अनुशंसा पर अंतिम वर्ष में पढ़ने वाले पीजी मेडिकल, एमबीबीएस तथा बीएससी नर्सिंग के छात्र छात्राओं को कोविड अस्पतालों में अनुबंध पर बहाल करने का निर्णय लिया है। एक लाख के इनामी उग्रवादी उषा सहित तीन ने किया आत्मसमर्पण। हजारीबाग में तीन उग्रवादियों ने पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर दिया। इनमें एक उग्रवादी उषा किस्कू एक लाख रुपए की इनामी है। हजारीबाग पुलिस अधीक्षक के सामने इन सबने आत्मसमर्पण किया। बता दें, तीन उग्रवादियों में दो महिला उषा और ममता तथा एक पुरुष नागेश्वर गांझू है। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए 315 आवेदन। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए राज्य के 315 शिक्षकों ने ऑनलाइन आवेदन किया है। इनमें से 130 शिक्षकों ने अंतिम रूप से जानकारियां उपलब्ध करा दी है, जबकि एक सौ पचासी शिक्षक ने अभी तक फाइल सबमिट नहीं किया है। बता दें, झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को इसके लिए निर्देश दिया है कि राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए फाइल सबमिट की अंतिम तिथि 10 जुलाई है। इसके पूर्व जो शिक्षक फाइल सबमिट नहीं किए हैं वह कर ले। पीएम आवास का लंबित काम जल्द निपटाने का निर्देश। प्रधानमंत्री आवास योजना के लंबित कार्यों को गंभीरता से लेते हुए ग्रामीण विकास सचिव मनीष रंजन ने राज्य के सभी उपायुक्त व उप विकास आयुक्तों को पत्र जारी किया है। ग्रामीण विकास सचिव ने तय अवधि में लंबित कार्यों को निपटाने का कड़ा निर्देश दिया है। यह भी स्पष्ट किया है कि इस बाबत ढीला रवैया बरतने वाले पदाधिकारियों पर अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी। जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर का मूल्यांकन तेरह तक करे अपलोड। झारखंड एकेडमिक काउंसिल के मैट्रिक तथा इंटर के मूल्यांकन को अपलोड करने में महज चार दिन बचे हैं। बता दें, तेरह तक झारखंड एकेडमिक काउंसिल के वेबसाइट पर विद्यालय तथा महाविद्यालयों को मार्क्स अपलोड कर देना है। सबसे बड़ी समस्या है कि तेरह के बाद झारखंड एकेडमिक काउंसिल का साइट लॉक हो जाएगा। ऐसे में मूल्यांकन करने के बाद समय पर जैक के साइट पर अपलोड करना भी है, जो विभाग के लिए यह एक बड़ी चुनौती है। बता दें, मूल्यांकन की राह में विभाग के समक्ष कई रोड़े हैं। जिले में करीब 40 से भी अधिक शिक्षक कोविड नाइन्टीन की ड्यूटी में तैनात हैं। झारखंड में पचपन नए केस मिले हैं, जो रांची से छः, पूर्वी सिंहभूम पंद्रह, हजारीबाग दो, बोकारो बारह, धनबाद छः, कोडरमा एक, गुमला तीन, लातेहार चार, खूंटी एक, सिमडेगा एक, चतरा एक, साहेबगंज से तीन मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या इक्यावन सौ उन्नीस है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या चार सौ छिहत्तर है। भारत में चौंतीस हज़ार चार सौ नौ केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख तिरपन हज़ार चार सौ उनचालीस है।
झारखंड में एक्टिव केस रांची सत्तर, पूर्वी सिंहभूम पैंसठ, हजारीबाग ग्यारह, बोकारो चौंतीस, धनबाद अठारह, रामगढ़ आठ, पश्चिमी सिंहभूम दस, कोडरमा पच्चीस, पलामू ग्यारह, देवघर सत्ताईस, गुमला तेईस, गिरिडीह पाँच, लातेहार चौदह, खूंटी चार, seraikela kharsawan सोलह, सिमडेगा छप्पन, गढ़वा जीरो, लोहरदगा चार, चतरा तीन, गोड्डा पाँच, जामताड़ा उनतीस, साहेबगंज बीस, दुमका अठारह, पाकुड़ जीरो हैं। Jharkhand High court ने स्कूल फीस मामले में सरकार से मांगा जवाब। Jharkhand High court के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में कोरोना काल में स्कूल फीस माफ करने से संबंधित दायर याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने राज्य सरकार से सुप्रीम कोर्ट के आदेश के आलोक में क्या कदम उठाया गया, इस पर विस्तृत जवाब मांगा है। सुनवाई के दौरान राज्य सरकार की ओर से अदालत को बताया गया कि विभाग की ओर से फीस के मामले में कुछ फैसला लिया गया है, इसके बाद इसे विधि विभाग को भेजा गया है। सरकार के इस जवाब पर अदालत ने राज्य सरकार से कहा कि इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने जब आदेश दे दिया है तो उस पर शीघ्र निर्णय ले और राज्य सरकार इसकी जानकारी जल्द अदालत में दाखिल करे। झारखंड में टीका खत्म, आज एक लाख डोज की उम्मीद। झारखंड में कोविड टीका लगभग खत्म हो चुका है। स्थिति यह है कि शुक्रवार को केंद्र से मिलने वाली टीके की डोज यदि समय पर मिली तभी टीकाकरण हो पाएगा। बता दें, शुक्रवार को केंद्र की ओर से कोवैक्सीन की एक लाख डोज मिलनी है। टीके को जिले तक भेजने के लिए तैयारियां की जा चुकी है। सभी जिलों को टीका ले जाने के लिए निर्देश दिया जा चुका है। प्रधानमंत्री आवास योजना में एक सौ उनचास पदों पर नियुक्ति। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण में जिला और प्रखंड स्तरीय परियोजना प्रबंधन इकाई के एक सौ उनचास पदों पर जल्द नियुक्ति होगी। ग्रामीण विकास सचिव मनीष रंजन ने इन खाली पदों को जल्द भरने के निर्देश दिए हैं। ज्ञात हो कि इन एक सौ उनचास खाली पदों में सैंतालीस प्रखंड समन्वयकों, पाँच जिला समन्वयकों और बाकी लेखाकारों तथा कंप्यूटर ऑपरेटर के पद पर नियुक्ति होनी है। ये सभी नियुक्तियां संविदा के आधार पर होगी। रांची से गोवा के लिए साप्ताहिक ट्रेन। पहली बार रांची से गोवा के लिए सीधी ट्रेन चलेगी। बता दें, रेल मंत्रालय ने Jasidih Vasco da Gama express के परिचालन की स्वीकृति दे दी है। यह ट्रेन अब जसीडीह या गोवा से प्रस्थान कर रांची हटिया होकर चलेगी। ब्लैक फंगस पीड़ित उषा देवी का हुआ ऑपरेशन। हाई कोर्ट से मिली फटकार के बाद रिम्स में गुरुवार को ब्लैक फंगस पीड़ित उषा देवी का ऑपरेशन किया गया। बता दें, उषा देवी सत्रह मई से ब्लैक फंगस से पीड़ित होने के बाद रिम्स में भर्ती है। उषा देवी का ऑपरेशन कर एक आंख, नाक और ऊपर का जबड़ा निकाल दिया गया है। उषा देवी फिलहाल आईसीयू में भर्ती है और स्थिति स्थिर है।
रिमाइंडर के बाद जुर्माना नहीं भरने पर कोर्ट में जाएगा रिकॉर्ड। ट्रैफिक नियम। यातायात नियम का उल्लंघन कर जुर्माना नहीं भरने वाले चालकों पर ट्रैफिक पुलिस ने शिकंजा कस दिया है। बता दें, ट्रैफिक पुलिस मोबाइल नंबर पर एसएमएस के जरिए रिमाइंडर भेजेगी। रिमाइंडर भेजने के बाद भी जुर्माना की राशि जमा नहीं करने पर अभियोजन पर कार्रवाई के लिए ट्रैफिक एसपी की ओर से कोर्ट को रिकॉर्ड भेज दिया जाएगा। आदिवासी छात्र संघ ने मनाया स्थापना दिवस। आदिवासी छात्र संघ केंद्रीय समिति द्वारा करमटोली स्थित कार्यालय में गुरुवार में इक्कीसवां स्थापना दिवस मनाया गया। इसमें झारखंड के विभिन्न जिलों से कार्यकर्ता ने हिस्सा लिया। कार्यक्रम में झारखंड की स्थानीय नीति, नियोजन नीति, बैकलॉग वैकेंसी, रोजगार, सरना धर्म कोड और बहुचर्चित रूपा तिर्की हत्याकांड जैसे मुद्दा पर भी चर्चा हुई। हरा राशन कार्ड के लिए लगा कैंप। रांची जिले के रातू प्रखंड मुख्यालय समेत अन्य प्रखंड कार्यालयों में गुरुवार को झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना अंतर्गत हरा राशन कार्ड बनाने के लिए एक दिवसीय शिविर का आयोजन किया गया। इस दौरान योग्य लाभुक पहुंचे। रांची के जेएन कॉलेज को 10 एकड़ जमीन देगा एचईसी। रांची विश्वविद्यालय को बड़ी उपलब्धि हासिल हुई है। विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर कामिनी कुमार की पहल पर जेएन कॉलेज की जमीन की समस्या दूर कर ली गई है। विश्वविद्यालय प्रशासन की पहल पर HEC heavy engineering corporation limited ने जेएन कॉलेज धुरवा को 10 एकड़ भूमि लीज पर उपलब्ध कराने के लिए चिन्हित कर दिया है। महाविद्यालय प्रशासन ने कुलपति के निर्देश पर भूमि का डिमार्केशन कर 10 एकड़ भूमि में पत्थर भी लगा दिया है। धन्यवाद।